दोस्तों, अगर आप एक फिटनेस ट्रेनर हैं या फिर आपका कोई gym है और आप अपने gym के लिए Google Ads रन करना चाहते हैं, तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं कि, कि कैसे आप अपने gym के लिए गूगल में सर्च एड सेटअप कर सकते हैं। सब कुछ स्टेप बाय स्टेप होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जिस भी स्टूडेंट ने हमारे digital shivam चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हम आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, Google Ads से रिलेटेड सारे वीडियोस इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं फिटनेस ट्रेनर। अगर आप एक फिटनेस ट्रेनर हैं या gym है तो आप कैसे Google Ads सेटअप कर सकते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, अभी मैं अपने मैनेजर अकाउंट पर हूं, जहां पर मैं अपने क्लाइंट्स के अकाउंट मैनेज करता हूं। अगर आप भी अपने अकाउंट्स को मैनेज कराना चाहते हैं, नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पर मैं व्हाट्सएप कर सकते हैं। अभी के लिए मैं बिल्कुल एक फ्रेश अकाउंट पर आ गया हूं, जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल एक फ्रेश अकाउंट है। इस अकाउंट की मदद से हम लाइव देखने वाले हैं। अच्छा, Google Ads में कैंपेन बनाने से पहले हम कीवर्ड रिसर्च कर लेते हैं अपनी gym के लिए। सो हम यहाँ पर चलते हैं टूल्स में। टूल्स में आने के बाद यहाँ पर प्लानिंग में कीवर्ड प्लानर पर क्लिक करते हैं। ठीक है, पहले हम कीवर्ड रिसर्च कर लेते हैं। कीवर्ड रिसर्च करने के बाद हम यहाँ पर ऐड बनाएंगे step by step. Discover new keyword. अब सबसे पहले मेरे gym है, मैं gym के लिए लाइक एक ऐड बनाना चाहता हूँ। तो मैंने gym नियर मी इस टाइप का एक कीवर्ड सर्च कर लिया और गेट रिजल्ट पे हम क्लिक करते हैं। अच्छा, एक बात हमेशा याद रखना, अगर आप gym के साथ मल्टीपल सर्विसेज देते हैं, जैसे कि gym आपकी है, उसके साथ आप योगा क्लासेस भी देते हैं, आप बॉक्सिंग क्लासेस भी देते हैं, तो एक टाइप के कीवर्ड जैसे gym है तो gym के सारे keywords को आपको एक अलग नोटपैड में रखिए। बॉक्सिंग वाले सारे keyword, boxing classes near me, boxes boxing classes in आपकी सिटी का नेम, ऐसे keywords को अलग नोटपैड पर रखिए, क्योंकि इनके अलग अलग Ad ग्रुप्स आपको बनाने हैं। सब कुछ एक ही Ad ग्रुप में मिक्स नहीं कर देना है। सबसे पहले मैंने ये कीवर्ड सर्च लाइक सर्च कर लिया। अब देख रहे हो सारे टाइप के कीवर्ड एक ही जगह आ रहे हैं, बॉक्सिंग और gym, ये देखते हो बॉक्सिंग भी आ रहा है, फिटनेस भी, gym भी। सबसे पहले इसको फिल्टर कर लें, gym gym वाले कीवर्ड रखेंगे, सो हम यहाँ पर सारा कुछ हटा देंगे। यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे रिमूव कर दूंगा। रिफाइन कीवर्ड का ऑप्शन है, जो जो आपको चाहिए एक Ad ग्रुप में वो वो रखेंगे, बाकी सब आप सबसे पहले यहाँ पे रिमूव कर देंगे। तो कीवर्ड सर्च अच्छे से करिए, क्योंकि keywords बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपकी एड्स में। सो सबसे पहले मैंने ये सारे keywords को हटा दिया। अब यहाँ पर सिंपली gym वाले keywords आ गए, सो मैं gym के कुछ कुछ कीवर्ड ले लेता हूँ, फिटनेस भी इसमें ही ले लेता हूँ gym में ही। और यहाँ पर, यहाँ पे मैंने और भी हैं यहाँ पे। अब फटाफट मैंने यहाँ पे टाइटल और डिस्क्रिप्शन ले लिया है डेमो के लिए। ये मैंने डेमो के लिए यहाँ पे प्रॉपर टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन मैंने डेमो के लिए यहाँ पे दे दी है। ये आप प्रॉपर अच्छे तरीके से टाइटल डिस्क्रिप्शन देना, जिसमें आप अपने ऑफर्स इंक्लूड करें, कुछ कॉल टू एक्शन बटन आप इंक्लूड करेंगे। ठीक है, मैंने टाइटल डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दे दिया। आप सबसे पहले साइट लिंक की बात करते हैं। देखिए, साइट लिंक एक्सटेंशन वो एक्सटेंशन है जिसमें आप अपने ऐड में, जैसे ये आपका कोई ऐड है, देखिए ये आपका कोई ऐड है, इसमें आप मल्टीपल पेजेस के अलग-अलग पेजेस के लिंक अटैच कर सकते हैं। जैसे कि आप योगा क्लासेस भी देते हैं तो आपने यहाँ पे टाइप कर दिया योगा क्लासेस, ठीक है, यहाँ पे योगा का डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे योगा क्लासेस का लिंक, ठीक है। इसी टाइप से आपका बॉक्सिंग क्लासेस है, बॉक्सिंग क्लासेस, बॉक्सिंग क्लासेस का डिस्क्रिप्शन, बॉक्सिंग क्लासेस का लिंक। इससे क्या होगा, ये ऐड के नीचे इस टाइप से ये होंगे जैसा कि आप प्रीव्यू में देख रहे हैं, ठीक है। इस टाइप से आपको फोर साइट लिंक एक्सटेंशन का यूज करना है। और इसके बाद हम बात करेंगे कॉल आउट एक्सटेंशन की, ये भी काफी जरूरी है। कॉल आउट एक्सटेंशन में कुछ कॉल टू एक्शन बटन दे दें, जैसे कि कॉल नाउ मैंने दे दिया, बेस्ट कस्टमर रिव्यू मैंने दे दिया, और भी जो भी आपके अट्रैक्टिव है वो आप प्लस करके यहाँ पर आप ऐड करेंगे। Minimum four call out extension, four site link extension आपको ऐड करना है। डन करते हैं, ठीक है, मैंने इसको सिंपली डन कर देना। डन करने के बाद हम इसको नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे बजट सेट करेंगे, जो भी आपका रेगुलर बजट है वो आप यहाँ पर सेट करेंगे, ठीक है। मैंने अपना रेगुलर बजट सेट कर दिया, नेक्स्ट करते हैं। जैसे ही आप नेक्स्ट कर दोगे यहाँ पे publish like ready to publish आएगा, कुछ भी एरर नहीं होगा तो पब्लिश का ऑप्शन आएगा, कुछ भी एरर रहेगा अगर Campaign में तो यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन गूगल नहीं देगा। तो अभी मेरी एड में कोई भी एरर नहीं है इसलिए पब्लिश का ऑप्शन आ गया, हम इसको पब्लिश कर देते हैं सिंपली, ठीक है। मैंने इसको पब्लिश कर दिया। कि पब्लिश करने के बाद एक चीज जरूर से याद रखना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, gym है तो gym में आपने जो Search एड बनाया है उस Search एड में आपको आपके गूगल माय बिजनेस, जो गूगल माय बिजनेस है उसके प्रोफाइल को लिंक कर देना है। कहाँ से लिंक करोगे, एसेट्स में आओगे, ठीक है। यहाँ पर आप आ गए, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर लोकेशन का ऑप्शन शो होगा, लोकेशन के ऑप्शन में आपको चले जाना है gym के केस में, एंड देन प्लस पे क्लिक करना है। इससे क्या है, कस्टमर, बहुत सारे कस्टमर Search करके डायरेक्शन के थ्रू आते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना न्यू लोकेशन ले लेना है, सो मैंने ऑलरेडी लिया हुआ है लोकेशन, एक नेम दे देना है मैप, ठीक है। एग्जांपल के लिए मैप के लिए दे रहा हूँ तो मैप नेम दे दिया, ठीक है, एक नेम दे देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे Campaign आपको सिलेक्ट कर लेनी है। Campaign सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका Campaign है वो आपको ले लेना है और इसको सेव कर देना है। ये जरूर से आप याद रखना, लोकेशन ऐड करना है। कॉल एक्सटेंशन आपको बहुत इंपॉर्टेंट ये ऐड करना है, इसमें जो भी आपका gym का ऑफिशियल नंबर है वो सब आप यहाँ पर ऐड कर देंगे। मेरा ऑलरेडी मैंने दिया हुआ है, सो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, ठीक है। ये कॉल एक्सटेंशन ऐड करना है। इसके बाद अगर आपने कोई ऑफर वगैरह चला रहे हैं तो प्रमोशन ऐड कर सकते हैं। Business name, business logo, images, ये प्रॉपर आपको यहाँ पर ऐड करना है, ठीक है। ये कर दिया। यहाँ पर आप अपने keywords को देख सकते हैं, keywords है वो सारे keywords ऐसे आपको ऐड करना है, नेगेटिव में डालना है कुछ कीवर्ड, जैसे आप लाइक कोई कीवर्ड है जिस पर आप नहीं चाहते, नेगेटिव में डालना चाहते हैं, जो सर्विसेज आप नहीं देना चाहते gym से रिलेटेड, वो नेगेटिव में डाल देना है। Search कीवर्ड को यहाँ पर इंक्लूड कर देना। तो इस तरीके से आपको gym के लिए और Fitness Center के लिए Google Search एड लगानी है और अपने गूगल मैप को उससे लिंक कर देना है। इससे आपकी एड मैप पर भी जाएगी, Search पे भी जाएगी। आज की वीडियो इतनी रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you guys, thank you watching this.